Hello everyone, welcome to Exam-Grit. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वैकेंसीज जो कि निकली हैं Sri Lal Bahadur Shastri national Sanskrit university, central university है, कुतुब इंस्टीट्यूशनल एरिया न्यू दिल्ली में। एडवर्टीजमेंट नंबर गिवन है यहाँ पे। उसी के साथ यहाँ पे आपका बताया है ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशंस आप अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट गिवन है नीचे, Professor की पोस्ट के लिए गिवन है Associate Professor और Assistant Professor की पोस्ट से यहाँ पे वैकेंसीज निकली हैं। नंबर ऑफ पोस्ट गिवन है, कौन से सब्जेक्ट से निकली हैं और किस कैटेगरी के लिए कितनी आपकी सीट है वो भी यहाँ पे गिवन है, तो आप चेक कर लेना। मोड ऑफ रिक्रूटमेंट डायरेक्ट है, यहाँ पे चेक कर लेना आप सब्जेक्ट क्या क्या हैं। Assistant Professor से आपका काफ़ी सब्जेक्ट्स में वैकेंसी, एजुकेशन प्रो होते, बेसिकली यहाँ पे आपका संस्कृत वगैरह सब्जेक्ट से रिलेटेड ज़्यादा वैकेंसी है यहाँ पे, ठीक है। योगा, प्रकृति, सांख्य योगा, वेदा, वास्तुशास्त्र, व्याकरण, पॉलिटिकल साइंस आपका, तो इन सब्जेक्ट में आपकी वैकेंसीज हैं। उसके अलावा हम चेक करते हैं Professor के लिए आपको क्या एलिजिबिलिटी चाहिए। अगर Professor पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सेम वही 55% मास्टर्स में होना चाहिए आपका, जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। उसी के साथ आपका, अ, पीएचडी भी होना चाहिए एजुकेशन में, ठीक है। तो मैं बता दूं Professor और Associate Professor की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ पे पीएचडी मैंडेटरी है। आपको, अ, संस्कृत मीडियम में पढ़ाना आना चाहिए, ability to teach in Sanskrit medium, क्योंकि संस्कृत यूनिवर्सिटी है आपकी ये, ठीक है। तो यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस से, अ, छोड़ के सारे सब्जेक्ट में यहाँ पे संस्कृत मीडियम का, अ, रिक्वायरमेंट है पढ़ाने का, ठीक है। उसी के साथ Associate Professor अगर आप देखो, Professor के लेवल पे प्रूव होते में हर एक सब्जेक्ट में गिवन है। अगर फिर अगर आप Associate Professor के लेवल पे अप्लाई करना चाह रहे हो तो यहाँ पे गिवन है। फिर आपका पीएचडी मैंडेटरी है, तो Associate Professor और Professor के लेवल के लिए पीएचडी आपका मैंडेटरी है, प्लस आपके पास मास्टर्स डिग्री होना चाहिए जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे आप चेक कर लेना, डिटेल में गिवन है। संस्कृत मीडियम में आपको पढ़ाना आना चाहिए, पीएचडी थीसिस जो होंगी वो भी संस्कृत लैंग्वेज में होनी चाहिए। उसके अलावा चेक करते हैं Assistant Professor की पोस्ट के लिए यहाँ पे क्या रिक्वायरमेंट है, तो वही असेंशियल यहाँ पे थोड़ा आपका थोड़ा सा, आ, ये है कि मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए 55% मार्क्स के साथ, ठीक है, और संस्कृत मीडियम में पढ़ाना आना चाहिए एक्सेप्ट पॉलिटिकल साइंस के अलावा। उसके साथ साथ आपके पास यूजीसी नेट होना चाहिए, ठीक है, आपके पास नेट एग्जाम होना चाहिए उसके साथ साथ अगर आप Assistant Professor की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, या तो नेट हो या पीएचडी हो। यहाँ पे एक ऑप्शन होता है कि या तो नेट हो आपके पास उस सब्जेक्ट में या आपके पास पीएचडी हो। और जिन कैंडिडेट की पीएचडी आपकी जुलाई 11 2009 से पहले की है उनके लिए यहाँ पे कुछ कंडीशंस हैं अगर आपको नेट से एग्जाम्पशन चाहिए तो, ठीक है। यहाँ पे नीचे कंडीशंस गिवन है, वो आप रीड आउट कर लेना। ये मैं हर वीडियो में ही बताती हूँ कि अगर आप पीएचडी जुलाई 11 2009 से पहले की है तो आपको ये कंडीशन फुलफिल करनी होंगी। उसके अलावा आपकी पीएचडी थीसिस संस्कृत लैंग्वेज में होनी चाहिए अगर आपके पास पीएचडी है, और आपका एबिलिटी होनी चाहिए कि आप संस्कृत मीडियम में पढ़ा सको except for political science, okay. यहाँ पे फिर Assistant Professor की पोस्ट आपके एजुकेशन सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे अलग से यहाँ पे गिवन है, उनके मास्टर्स डिग्री क्या क्या रिक्वायरमेंट है चेक कर लेना। उसके अलावा आपका जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे हैं, 2000 आपका एप्लीकेशन फ़ीस है, बट 1000 है S C, S T, O B C, E W S category के लिए, और P W B D category के लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है।
और अगर आपको कोई डिफिकल्टी आती है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने में तो आप इस नंबर पे, कॉन्टैक्ट नंबर पे आप प्रॉब्लम या क्वेरी पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा लास्ट डेट क्या है सबमिट करने की, वो है आपकी छः जून दो हज़ार बाईस। उसके अलावा जब आप फिल कर लोगे तो प्रिंट आउट हार्ड कॉपी भेजने की लास्ट डेट और यहाँ पे एड्रेस गिवन है, इस एड्रेस पे आपको थर्टीन जून ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक अपनी हार्ड कॉपी और डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारे सेंड करने हैं यूनिवर्सिटी को, ठीक है। यहाँ पे आपको सारे सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी सेंड करने हैं। संस्कृत मीडियम में आपको पढ़ाना आना चाहिए, केवल पॉलिटिकल साइंस के अलावा, ठीक है। पॉलिटिकल साइंस के लिए जो अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए ये रिक्वायरमेंट नहीं है, बाकी सारे सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा यहाँ पे S C S T O B C P W D यहाँ से अगर आप हैं, इन कैटेगरी से हैं तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह प्रोवाइड करना है, ठीक है, एग्जाम्पशन के लिए, ठीक है। बाकी जनरल इंस्ट्रक्शंस है, चेक कर लेना, मैं एडवर्टीज़मेंट का लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हो, ठीक है। वहाँ से आप चेक कर लेना इंस्ट्रक्शंस, एडवर्टीज़मेंट के लिंक पे क्लिक करके गो थ्रू कर लेना। इसके अलावा यहाँ पे एकेडमिक और रिसर्च स्कोर है, यानी कि जो Associate Professor और Professor के लेवल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं कैंडिडेट, उनको अपना एकेडमिक प्लस रिसर्च स्कोर दोनों काउंट करना है, क्योंकि रिसर्च स्कोर इसके लिए, क्योंकि यहाँ पे पीएचडी आपका मैंडेटरी है Associate Professor और Professor के लेवल के लिए। तो यहाँ पे आप अपना रिसर्च स्कोर कैलकुलेट कर लेना, यहाँ पे पूरा टेबल गिवन है किस तरीके से कैलकुलेट करना है। वहीं अगर आप Assistant Professor की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे केवल आपको, क्योंकि पीएचडी मैंडेटरी नहीं है, इसलिए यहाँ पे आपको केवल अपना एकेडमिक स्कोर कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे टेबल गिवन है, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन है तो इतने इतने मार्क्स आपके कैलकुलेट किए जाएंगे, आप अपना कैलकुलेट कर लेना। बाकी इन्होंने यहाँ पे बोला है कि जो भी आपका शॉर्टलिस्ट किया जाएगा नाम इंटरव्यू के लिए, वो यूनिवर्सिटी डिसाइड करेगी, यहाँ पे कोई क्राइटेरिया दिया हुआ नहीं है जैसे delhi university में दे देते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर आप ऑलरेडी कहीं काम कर रहे हो या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट ऑफ द एम्प्लॉयर देना है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं, कैंडिडेट हैं ओबीसी कैंडिडेट, तो आपको ये वाला डॉक्यूमेंट फिल करके और इसको आपको हार्ड कॉपी सबमिट करनी होगी ताकि आपको एग्जाम्पशन मिल सके ओबीसी की, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारा है, आपको एडवर्टीज़मेंट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से डिटेल एडवर्टीज़मेंट चेक कर लेना, इंटरेस्टेड कैंडिडेट अप्लाई कर लेना। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऐसे ही अपडेट्स के लिए जुड़े रहें। Thank you for watching the video.